अ, जैसा कि कल एक क्वेश्चन पूछा था, ठीक है, क्योंकि वो पढ़ाया हुआ है मेरा आपको, ठीक है, ठीक, देखिए कृष्ण जी म्यूट कर लीजिएगा माइक। चलिए, जैसे कल एक क्वेश्चन पूछा था अनिकेत जी ने कि मान लीजिए उनके एक कस्टमर हैं मिस्टर ए, कस्टमर एक कस्टमर, मान लीजिए एक कस्टमर है सपोज that mister ABC. अब इसका देखिए मैं ये क्यों बताने जा रहा हूं, क्योंकि जो इन्होंने क्वेश्चन पूछा था जस्ट इस, इसका एक उल्टा क्वेश्चन भी होगा, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। तो <clears throat> question ये था कि जैसे कस्टमर है मेरे मिस्टर एबीसी, अब मिस्टर एबीसी को हम सामान बेचते हैं, लेकिन इनके दो स्टोर हैं। मान लीजिए एक स्टोर है इनका ए ब्लॉक में और एक स्टोर है बी ब्लॉक में, ठीक है, दो स्टोर है। एक स्टोर इनका कहाँ है, उसका एड्रेस है ए ब्लॉक और एक स्टोर है बी ब्लॉक में। पार्टी एक ही है, सब म्यूट कर लीजिएगा, पार्टी एक ही है, ठीक है।
और
अक्षय जी माइक म्यूट कर लीजिए,
पूरा खाई।
ठीक है, पार्टी एक ही है, ठीक है। तो होता क्या है कि हम मिस्टर एबीसी को बिल बनाते हैं, तो उनका क्वेश्चन ये था कि मान लीजिए जब मैं अपने इनके कस्टमर, इनको मिस्टर एबीसी को मैं बिलिंग करूं, तो जब बिल प्रिंट करके सामान भेजूं तो बिल में अगर ए ब्लॉक आउटलेट के लिए बिल बना है तो बिल पे इनका मीन ये था, बिल पे एड्रेस जो प्रिंट होना चाहिए वो ए ब्लॉक वाला होना चाहिए, और अगर बी ब्लॉक के स्टोर के लिए सामान का बिल बनाऊं तो बिल पे एड्रेस प्रिंट होना चाहिए बी ब्लॉक का, राइट। यही क्वेश्चन था, बाकी सभी लोगों को बताइए, उनको तो समझ में आ गया, बाकी सभी लोगों को कॉन्सेप्ट समझ में आ गया ना। पार्टी एक ही है, उसके दो लोकेशन पे ऑफिस है, दोनों के जगह के लिए अलग-अलग बिल बनता है। तो अगर हम ए ब्लॉक की बिलिंग करें, ए ब्लॉक में माल बेचें, तो बिल में एड्रेस ए ब्लॉक प्रिंट, उनका कंसर्न एड्रेस से था कि मेरा डिलीवरी बॉय, अगर मैंने बोला कि भाई मिस्टर एबीसी का सामान मैंने बिल बना दिया है, इनका सामान लेकर इनका डिलीवर करा, तो डिलीवरी बॉय को कैसे पता चलेगा? उसको तो पता है ना कि एबीसी के दो ऑफिस है, किस ऑफिस में जाना है, तो बिल पे एड्रेस प्रिंट हो जाए। अगर ए ब्लॉक के लिए सम बिल बना है तो बिल पे ए ब्लॉक पार्टी का नाम एक ही है, और अगर बी ब्लॉक पे हो तो बी ब्लॉक। तो इसको कैसे हैंडल करना है इस चीज को, ये मैं आपको समझाने जा रहा हूँ, ठीक है। कुछ भी नहीं करना है। सबसे पहले ध्यान रखिएगा कि मार्ग सॉफ्टवेयर में क्या हम डुप्लीकेट लेजर बना सकते हैं। मतलब कि अगर मान लो कोई एक पर्सन का हमने लेजर बनाया और दे दिया मनोज जी, और सेम नाम से हमें दूसरे पर्सन का लेजर क्रिएट करना है, तो क्या पॉसिबल है? यानी सेम नाम से कई सारे लेजर हम बना सकते हैं या नहीं बना सकते हैं? तो आंसर है यस। देखिए अभी मैं पहले दिखा देता हूं, एक मिनट, एक मिनट रुके रहिएगा। देखिए जैसे मान लीजिए मैंने, मेरा कस्टमर है मिस्टर मिस्टर एबीसी, ठीक, ये रहते हैं ए ब्लॉक में, इन ए ब्लॉक में ऑफिस है, न्यू रोड दिल्ली, ठीक, इनका हमने जीएसटी नंबर भी डाल दिया, ठीक, और सेव कर लिया। अब अगर हम दोबारा इसी नाम से लेजर बनाने जाएं, दे रहा हूं सर, अगर मैं दोबारा इसी पार्टी के नाम से लेजर बनाने जाऊं तो सॉफ्टवेयर मुझे लेजर क्रिएट करने दे या ना दे। तो देखिए जब हम दोबारा लेजर बनाने जा रहे हैं, अभी फिर से लेजर बनाने जा रहे हैं, F two sundry debtor mister ABC, तो जैसे ही हम एंटर करेंगे तो क्या नहीं, ऑलरेडी राइट हैंड साइड पे देखिए क्या मैसेज क्या है, ऑलरेडी एग्जिस्ट, नहीं बनाने दे रहा है। कह रहा है भाई इस नाम से लेजर बना हुआ है, आप नहीं बना सकते हो। वॉइस, मेरी वॉइस सभी लोगों को सही आ रही है? अभी ठीक आ रही है सर? शिव सर अभी वॉइस सही आ रही है? ठीक है, कोई बात ठीक है, बता दिया करिए। तो देखिए मैं ये बोला था कि जैसे मान लीजिए मेरे, मैंने अभी सिंपली मैंने कुछ नहीं किया है, मेरा कंसर्न ये है कि मैंने एबीसी के नाम से एक लेजर बनाया। ओके मनोज जी, अभी मान लीजिए मैंने कहा कि मैंने एबीसी के नाम से एक लेजर बनाया, ठीक। अब मैं उसी नाम से अगर दूसरा लेजर बनाने जाऊं मिस्टर एबीसी के नाम से, तो एंटर करने सॉफ्टवेयर बता रहा है डुप्लीकेट लेजर, इस नाम से आप ऑलरेडी लेजर बना चुके हो, तो इस नाम से हम दूसरा लेजर आपको क्रिएट नहीं करने देंगे। तो ठीक है भाई, अब आपके तो नहीं है मुझे सेम नाम से दो लेजर क्रिएट करने हैं या तीन लेजर क्रिएट करने हैं, तो क्या वो मैं कर सकता हूं या नहीं कर सकता हूं? तो आंसर है यस, आप कर सकते हो। कैसे? तो आप सभी लोगों को कंट्रोल रूम के बारे में क्लियर है, master, mark setup, control room, और यहां सर्च करेंगे डुप्लीकेट।
अभी मैं आपको ये सिखा रहा हूं कि हम मार्ग सॉफ्टवेयर में एक ही नाम से कई लेजर बना सकते हैं। <clears throat> उसकी जरूरत क्यों पड़ती है वो मैं बता रहा हूं। हम मार्ग सॉफ्टवेयर में एक ही नाम से अगर हमें कई लेजर बनाने हैं तो हम क्रिएट कर सकते हैं। क्या करना पड़ेगा, डुप्लीकेट, कंट्रोल रूम में आप डुप्लीकेट सर्च करोगे और ये देखिए यहाँ पे एक ऑप्शन दिया है पार्टी नेम डुप्लीकेट अलाउ। इसी तरह आप आइटम भी डुप्लीकेट मर्ज हो जाए वो सारी चीजें कर सकते हो, ये बताएंगे आगे। तो हमने यहाँ पे किया यस कि हम डुप्लीकेट लेजर बनाना चाहते हैं, ठीक, एंटर, एस्केप। अब देखिए मैं जब बिल बनाने जा रहा हूं और मैं ए, मिस्टर एबीसी के नाम से देखिए एक लेजर बना हुआ है। अब मिस्टर एबीसी के नाम से ही मुझे दूसरा लेजर बनाना है, तो F two sundry debtor mister ABC. पहले क्या हो रहा था, जैसे ही हम एंटर कर रहे थे तो सॉफ्टवेयर मना कर दे रहा था कि नहीं सेम नाम से दूसरा लेजर नहीं बना सकते, लेकिन अब नहीं, अलर्ट तो करेगा लेकिन बनाने देगा। ये देखिए, ये देखिए मैसेज तो दे दिया उसने, देखिए राइट हैंड साइड पे ऑलरेडी एग्जिस्ट, सॉफ्टवेयर ने आपको वार्न कर दिया कि भाई आप सेम नाम से दूसरा लेजर बना रहे हो। हमने कहा कोई बात नहीं, enter, B block, new road, Delhi, ठीक, बना लिया मैंने, एंटर, अलाउ और कंट्रोल डब्ल्यू से सेव कर लिया। अब देखिए मेरे ए, ए, अब मेरे एक ही नाम से दो लेजर बन गए। सर ये कहने के लिए डुप्लीकेट है पर मैं हाँ सर, नहीं, नहीं सर, सुरेश सर पूरा पूरा बताऊंगा, पूरा बताऊंगा, दो मिनट दीजिए, क्योंकि उनका भाई देखिए अब अनिकेत जी ने पूछा था क्वेश्चन, वो कहीं ना कहीं प्रैक्टिकली वो यूज करते हैं तभी पूछा था, तो उसका सोल्यूशन जो है वो पूरा देख लीजिए। मैं एक बार फिर से रिपीट कर देता हूं, ठीक है। क्वेश्चन क्या था कल इनका, क्वेश्चन ये था कि मेरा एक कस्टमर है, उसके दो अलग अलग ऑफिस हैं, तो वो कहते हैं कि हम जब ए ब्लॉक में माल बेचे तो जब उस कस्टमर का बिल प्रिंट करें तो ए ब्लॉक आना चाहिए, जब बी ब्लॉक में सामान दे दिया बिमलेश जी, जब बी ब्लॉक में सामान बेचे तो बिल में जो एड्रेस प्रिंट होना चाहिए वो बी ब्लॉक प्रिंट होना चाहिए। यही क्वेश्चन था हमारा, यही डिस्कशन चल रहा था। तो इसके लिए आपको जितने लोकेशन पे ऑफिस हैं उस पार्टी के सेम नाम से उतने लेजर क्रिएट करने पड़ेंगे। तो आपने सॉफ्टवेयर में एक और लेजर बनाया है मिस्टर एबीसी का, डुप्लीकेट का, और यहां पे उसका सेकंड एड्रेस टाइप कर दिया दूसरे वाले लेजर में, ठीक, देख लीजिए।
शिव सर रिकॉर्डिंग दे दी मैंने, अच्छा नहीं हुई है, दे दिया शिव सर रिकॉर्डिंग दे दी, ऑन कर लीजिए। देखिए मेरा कंसर्न ये है कि मान लीजिए मैंने एक कस्टमर है एबीसी, इसके दो ऑफिस है, तो मैंने क्या किया, अब मैं दो लेजर क्यों बना रहा हूं, ताकि जब मैं ए ब्लॉक वाले पे माल का बिल बनाऊं तो उस पे बिल पे एड्रेस ए ब्लॉक प्रिंट होना चाहिए, बी ब्लॉक वाले सब स्टोर में जब माल बेचूं तो बिल में बी प्रिंट होना चाहिए एड्रेस। लेकिन एक चीज बताइए, ऐसे तो आउटस्टैंडिंग निकालने में दिक्कत नहीं होगी भाई, ये एबीसी एबीसी दोनों तो एक ही पार्टी है, है तो एक ही पर्सन ना। जब हम इस पर इस लेजर को सेलेक्ट बिल कर, सेलेक्ट करके बिल बनाएंगे तो यहां पर इसकी आउटस्टैंडिंग यहां आएगी ए ब्लॉक वाले, बी ब्लॉक पे जब करेंगे तो यहां आएगी, आएगी या नहीं आएगी? तो क्या कोई ऐसा तरीका है कि अगर ये इसके डुप्लीकेट लेजर को बिलिंग करें तब भी उसकी आउटस्टैंडिंग एक्चुअल लेजर में ही जाए? अनिकेश जी आप चुप रहिएगा, बाकी लोग बताइए। क्या कोई ऐसा तरीका है कि अगर मान लीजिए एक ही नाम से हमने एक ही पर्सन है उसके दो लेजर बनाए, तो हम चाहते हैं दूसरे लेजर को हम सेलेक्ट करके बिल बनाए तब भी आउटस्टैंडिंग पहले वाले लेजर में क्रिएट हो, क्या कोई तरीका है? बताइए। हाँ जी है। क्या है? लेजर मर्ज नहीं, लेजर मर्ज नहीं कृष्ण जी, नहीं नहीं, मर्ज मैं मर्ज करना ही नहीं चाहता हूं ना सर। आ, बिल टू शिप भी नहीं है, नहीं समझे आप मेरी बात भाई। देखिए अब अभी आपको याद आ जाएगा, अब वो थोड़ा सा नाम बदल, देखिए ये इसीलिए मैं कहता हूं कंसेप्ट पे फोकस करिए, इसीलिए मैं आप लोगों को बोलता हूं कंसेप्ट पे फोकस करिए। मैं बताता हूं, रुक जाइए। देखिए जैसे मान लीजिए एक मिस्टर आर हैं और एक है मिस्टर पी। मिस्टर आर को हम उधार सामान देते हैं और जितना भी उधार सामान देते हैं उनके लेजर में जोड़ लेते हैं। अब मिस्टर पी हमसे कहते हैं, नहीं नहीं रुके रहिए मैं बता रहा हूं। अब मिस्टर आर ने हमको ये कहा कि भैया ये मिस्टर पी हमारे जानने वाले हैं, ये मिस्टर पी जो है हमारे जानने वाले हैं, आप ये अगर उधार सामान लेने आया करें तो इनको उधार सामान दे दिया करिए और ये जो भी पैसा है इनका वो मेरे खाते में लिख दिया करिए। यानी मिस्टर पी को आपने अगर तीन हजार रुपए का उधार सामान दिया तो बिल तो इनके नाम पे काट दीजिए, लेकिन वो तीन हजार रुपए आउटस्टैंडिंग मेरे खाते में जोड़ दीजिए। तो कोई ऐसा तरीका है? पढ़ाया हुआ है आप लोगों को? है। इसको हम बोलते हैं ग्रुप ऑफ अकाउंट। याद है ग्रुप ऑफ अकाउंट बताया था ना मैंने कि ये देखिए अब मैं यहाँ, अब याद है मर्ज लेजर तो एक, हाँ मर्ज लेजर तो बिल्कुल सही, विपिन जी, विपिन जी बिल्कुल सही बताया। मर्ज का तो अलग कॉन्सेप्ट है, दोनों की अलग अलग आउटस्टैंडिंग एक लेजर में मर्ज हो जाए, मर्ज का तो मतलब वो है भाई इस, इस कुछ एक ही पर्सन है, कुछ बिल इनके नाम पे काट दिए, कुछ बिल इस नाम पे काट दिए, बाद में पता चला दोनों लेजर तो एक ही है, तो हम चाहते हैं इसकी आउटस्टैंडिंग इसमें मर्ज हो जाए और ये डिलीट हो जाए, वो तो वो कॉन्सेप्ट था। अब हम कहते हैं कि देखो ये, ये क्या है, ये बी, बी ब्लॉक स्टोर है, बी ब्लॉक वाले पर्सन है, ये ए ब्लॉक। अब दोनों के मालिक एक ही हैं, दोनों स्टोर के मालिक एक ही हैं, तो हम कहते हैं बिल तो दोनों के अलग अलग के नाम पे, बी, बी ब्लॉक के स्टोर में जा, माल जा रहा है तो बी ब्लॉक स्टोर के नाम पे एड्रेस पे बिल कटे, ए ब्लॉक स्टोर पे माल जा रहा है तो ए ब्लॉक स्टोर पे बिल कटे, लेकिन उन दोनों बिल की आउटस्टैंडिंग इसी पर्सन के लेजर में चढ़े, इसमें ना चढ़े। तो इसके लिए मैंने आपको बताया था report, management report, utility, group of account, और यहां पहले मेन पर्सन ले लीजिए मिस्टर एबीसी, एंटर। अब इसकी सेकेंडरी कंपनी देखिए ग्रुप ऑफ कंपनी जाके नहीं, सेकेंडरी कंपनी कौन सी है, स्टार की से सेलेक्ट करना है उसको। हमने कहा ये वाले हैं, स्टार की प्रेस कर दिया। और करना चाहें और भी कर सकते हैं, और लेजर मतलब जितने स्टार टैग कर रहे हो ना, इनको जब बिल बनाओगे तो बिल तो इनको बनेगा स्टार वाले को, लेकिन आउटस्टैंडिंग इनके में जनरेट होगी। बस स्केप कर दीजिए, हो गया काम। हाँ, अब देखिए जैसे ही मैं सेल बिल बनाऊंगा, ये देखो पहले मैंने पहले वाले पर्सन को सामान बेचा, ये कहाँ है, यहाँ एड्रेस भी लिख के आ जाता है। अब डाउट हो तो देखो नीचे भी एड्रेस लिख के आता है, यहाँ पे भी एड्रेस आता है, यहाँ से आप पता कर सकते हो कौन से स्टोर वाला है। देखिए ये देखिए ए ब्लॉक, इनको बिल काटा दस पीस। अब उनका कहना था कि ए ब्लॉक में माल बेचूं तो एड्रेस में ए ब्लॉक आना चाहिए। एफ की से प्रीव्यू देख सकते हैं, ये देखिए ए ब्लॉक आ गया, पर्सन वही है, ठीक। अब मैंने दूसरे वाले को बिल काटा बी ब्लॉक में, ठीक है, तो देखो बी ब्लॉक आ रहा है। अब देखिए इनको मैंने इसके अस्सी पीस बेचे, जब बिल सेव करेंगे तो बिल में देखिए यही तो कहते हैं पार्टी एक ही है। अब हमें हमारे एम्प्लॉय को, डिलीवरी मैन को मालूम होगा ये माल बी बी स्टोर में पहुंचाना है, लेकिन लेकिन दिक्कत ये है कि आउटस्टैंडिंग क्या जनरेट हुई, आउटस्टैंडिंग यही जनरेट हुई। देखो एफ फोर प्रेस करके ये देखो, यानी ये यहां से आप पकड़ लोगे कि बी ब्लॉक में माल गया था, ठीक है ना, समझ में आया। तो उनका concern sir group of account में जाएंगे रन सर, और मेन कंपनी पहले सेलेक्ट करेंगे, फिर जितनी उसकी सब कंपनियां हैं जिसको बिलिंग पे आप चाहते हो कि वो ना हो, यहाँ मेन किया और जिनको जिनको ऐड करना है स्टार की से सेलेक्ट कर लिया। चलिए, कल मुझसे एक और क्वेश्चन पूछा गया था, उसको भी हम यहीं पे सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन बढ़िया था इसलिए ध्यान से इसको समझिएगा, क्योंकि अभी कल हम लोग जो टॉपिक कंप्लीट करके आए थे, कल तो हमारा अदर डिटेल चल रहा था, बट उससे पहले एक टॉपिक चल रहा था इस, और ये क्वेश्चन कई लोग पूछते हैं स्टॉक इशू, खासकर जो लोग नए सॉफ्टवेयर जल्द अभी रिसेंटली सॉफ्टवेयर यूज करना दो महीने चार महीने किए वो ज्यादा पूछते हैं। हमने अभी पढ़ा था stock issue voucher and stock receive voucher, इसके बारे में पढ़ा था, ठीक है। ये हमने वाउचर डिस्कस किए थे, stock issue and stock receive. तो कल एक बहुत बढ़िया क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक, वो क्या है मैं बताता हूं। जैसे मैं उसको प्रैक्टिकली करके दिखाता हूं, एक एक दो बार मुझसे कस्टमर ने कॉल करके क्वेश्चन पूछा भी है, तो मैं उसको एक बार प्रैक्टिकली करके दिखाता हूँ, दो मिनट दीजिए मुझे। हाँ, और कल आपके बैच में भी मुझसे किसी ने मुझसे क्वेश्चन पूछा था। क्वेश्चन क्या, ध्यान दीजिएगा। जैसे हमने कहा अट्ठाईस पीस, एक मिनट, हाँ मुझे एक काम करना है, छह पीस, एक मिनट जाइएगा, साठ कर, एक मिनट जाइएगा, सत्तर पीस, दो मिनट दीजिएगा मुझे, पच्चीस पीस, अस्सी, सत्तर पीस। अब आप लोग सोच रहे हो सर कर क्या रहे हैं, रुक जाइएगा, पंद्रह पीस, अभी आपको बता देता हूं मैं कर क्या रहा हूं, दस पीस, सत्रह पीस। चलिए देखिए क्वेश्चन क्या है, ये डेटा रेडी कर रहा हूं क्वेश्चन के लिए, आप समझिए, ठीक है। कल वो, क्योंकि वो कंसेप्ट रन सर, रन सर वो रिकॉर्डिंग में देख लीजिएगा, बता दिया है, रिकॉर्डिंग में मिल जाएगा आपको, ठीक है। आप कॉल तो करते हैं, मुझे कॉल करके पूछ लेना, ठीक है सर। इधर देखिए स्टॉक रिपोर्ट में गए, अब इसमें देखिए बहुत सारे स्टॉक आपके ऐसे दिख रहे हैं जो निगेटिव हैं। ये देखिए 68 पीस, 7 पीस, 70 पीस, 10 पीस, 15 पीस, ठीक। तो एक कस्टमर ने मुझे कॉल किया था एक बार, बहुत पहले की बात है, और उस कस्टमर ने मुझसे कहा था कि सर मेरे बहुत सारे स्टॉक निगेटिव में शो हो रहे हैं। तो हमने कहा तो बताइए क्या चाहते हैं आप। उन्होंने कहा हम चाहते हैं ना जितना भी हमारा स्टॉक निगेटिव में शो कर रहा है वो जीरो हो जाए।
अब जरा चैट बॉक्स में लिख के बताओ आप में से कल किसने क्वेश्चन पूछा था। क्वेश्चन बढ़िया था, मैंने कल बोला था कि बता दूंगा, किसी ने पूछा था, मैंने कहा था कल बताऊंगा। तो क्वेश्चन ये है कि मान लीजिए आपके यहाँ 2000 आइटम है, उनमें से कई आइटम ऐसे हैं जिनका स्टॉक निगेटिव में दिखा रहा है, ठीक है। तो आप कहते हो क्या कोई ऐसा तरीका है जैसे ये उमेश जी माइनस सेवनटीन दिखा रहा है, तो सर क्या कोई ऐसा तरीका है जैसे ये मेरा स्टॉक जो सेवनटीन है, जितने भी स्टॉक निगेटिव में दिखा रहे हैं वो जीरो पीस हो जाए? किसने पूछा था क्वेश्चन? बिल्कुल अनिकेश जी। तो देखिए दो कॉन्सेप्ट हैं यहाँ पे। पहला कॉन्सेप्ट है कि अगर आपको किसी एक आइटम के स्टॉक को जीरो करना है, निगेटिव है उसको जीरो करना है, ठीक है ना, मेरी बात को समझिएगा। मान लीजिए आपके यहाँ पे इतनी स्टॉक है, इनमें से कई स्टॉक ऐसे हैं जिनकी क्वांटिटी निगेटिव शो हो रही है, तो आप मुझसे कहते हो सर मेरा जो भी स्टॉक निगेटिव में शो हो रहा है ना, हमने कहा हाँ, हमने कहा वो जीरो हो जाए। तो हमने अनिकेत सर से पूछा केवल पर्टिकुलर किसी एक आइटम के स्टॉक को निगेटिव से जीरो करना है या सभी को? तो ये क्वेश्चन अनिकेश जी ने, अनिकेश जी ने मुझे थोड़ा और आसान करते हैं। अनिकेश जी मुझे कॉल करते हैं, कहते हैं सर एक समस्या हमने बताई है, क्या है? कहें कि हमारे ना 2000 आइटम है। हमने कहा ठीक है। कह रहे उसमें से कुछ आइटम ऐसे हैं जिनका स्टॉक निगेटिव में दिखा रहा है। हमने कहा ठीक है सर। तो कहने लगे उनके जितने भी हमारे स्टॉक निगेटिव में दिखा रहे हैं उनको हमें जीरो करना है। तो हमने कहा एक किसी पर्टिकुलर एक आइटम के स्टॉक को निगेटिव से जीरो करना है या सभी को? अनिकेत सर ने कहा एक को। तो किसी एक आइटम के स्टॉक को केवल मुझे इनमें केवल इसको निगेटिव को, ये वाला स्टॉक जो है, ये वाला जो स्टॉक है टेस्ट फोर आइटम, इसको जीरो करना है बस, बाकी नहीं। तो किसी अगर एक आइटम को करना है तो आप जाएंगे इन्वेंट्री मास्टर में और जिस आइटम के स्टॉक को निगेटिव से जीरो करना है उस पर इंसर्ट की प्रेस करेंगे। लिस्ट ऑफ आइटम में जाएंगे, फिर से देख लीजिए, यहाँ लिस्ट ऑफ आइटम में गए और जिस आइटम के स्टॉक जो सब निगेटिव दिखा रहा है, आपको करो निगेटिव ना, ना दिखाए, मैं जीरो दिखाए, जैसे टेस्ट फोर जीरो दिखाना, इसी पे आप इंसर्ट की प्रेस करिए, ठीक है ना, और यहां से जो निगेटिव दिखा रहा है इसको जीरो कर दीजिए, बस टैब दीजिए, ये देखो टेस्ट फोर जीरो हो गया। तो सर अगर मान लो मेरे 2000 आइटम है, अब सेम क्वेश्चन अकबर जी ने पूछ लिया। अकबर जी ने कहा सर समझ में आ गया, अगर मेरा मेरे यहाँ पे सॉफ्टवेयर में कोई भी स्टॉक अगर निगेटिव दिखा रहा है, उसको निगेटिव से जीरो करना है तो सिंपल तरीका है, लिस्ट ऑफ आइटम में जाएंगे और उस आइटम के ऊपर इंसर्ट की प्रेस करेंगे और जितना निगेटिव स्टॉक है उसको जाके जीरो कर देंगे तो हमारा जीरो हो जाएगा। जी बिल्कुल। अब अकबर सर ने क्वेश्चन ये पूछा मुझसे, सर ये ये बताओ मेरे 2000 आइटम है, 2000 आइटम में से मेरे 700 आइटम ऐसे हैं जो निगेटिव में शो हो रहे हैं। हमने कहा ठीक है सर। तो कह रहे हैं इंसर्ट की एक एक आइटम पे इंसर्ट की प्रेस करके एडिट कर करके जीरो करना तो बड़ा टिपिकल काम है। कोई ऐसा तरीका नहीं है कि अगर मेरे 2000 आइटम में से कोई भी स्टॉक अगर जीरो पीस दिखा रहा हो तो मेरे दो जितने भी निगेटिव दिखा रहे हैं सब ऑटोमेटिक एक साथ जीरो हो जाए। तो वो कैसे करेंगे? फटाफट पहले चैट बॉक्स में लिख के बताइए क्वेश्चन समझ में आया नहीं आया। मेरा क्वेश्चन आप लोगों को क्लियर है नहीं क्लियर है? क्योंकि ये क्वेश्चन कई लोग सर हम जो लोग मैंने इसलिए बोला नया जो सॉफ्टवेयर जो स्टॉक शुरू में प्रॉपरली मैनेज नहीं करते हैं, मतलब कि हमारे हमारे कहते हैं कि हमारे सर बहुत सारे आइटम ऐसे हैं ना जो निगेटिव दिखाते हैं, कुछ समझ ही नहीं आता है। तो कुछ ऐसा तरीका हम करें कि निगेटिव सारा निगेटिव जीरो कर दें और फिर से स्टॉक सही से मेंटेन करें। तो क्या तरीका है कुछ ऐसा? बिल्कुल है, नोट डाउन कर लीजिए, कॉपी में नोट करिए कि अगर आपके सॉफ्टवेयर में 2000 आइटम में से कई सारे ऐसे आइटम हैं जो जीरो निगेटिव स्टॉक दिखा रहे हैं उनका, आप उन सबको एक साथ जीरो करना चाहते हो तो नोट कर लीजिएगा प्लीज। निगेटिव स्टॉक सभी सभी निगेटिव स्टॉक को एक साथ जीरो करने के लिए स्टॉक इशू वाउचर में जाएंगे, न्यू में जाएंगे और यहां पे सेल्फ ब्रेकरेज एक्सपायरी सेलेक्ट करेंगे। नोट कर लीजिएगा क्योंकि यहाँ पे नोट करने वाली चीज है इसलिए बोल रहा हूं, भूल जाओगे आप लोग। देखिए मैं हमेशा देखिए मैं सभी लोगों को बोलता हूँ, देखो आज अमित जी से दिन में बात हो रही थी तब भी मैंने अमित जी को बोला था कि अमित सर कॉपी और पेन लेके बैठिए, बहुत लंबा रास्ता तय करना है, बहुत कुछ सीखना हम लोगों को, तो बाद में ऐसा ना हो कि भूलते रहें, ठीक है ना। तो कॉपी एक बनाइए, नोट करिए, नोट करने का समय चाहिए आप मुझसे समय ले लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, मैं वेट कर लूंगा, ठीक है। तो मैं आपको कंसेप्ट सिखा रहा हूँ, आप लोग अपनी लैंग्वेज लिख लो कि सभी निगेटिव स्टॉक को एक साथ जीरो करने के लिए स्टॉक इशू वाउचर में जाएंगे और self breakage expiry wastage select करेंगे। दूसरी चीज कि अगर मान लो ड्यूरिंग मीटिंग नहीं नोट कर पाते हो तो रिकॉर्डिंग सुन सुन के नोट करो, ठीक है। यहां पे क्या सेलेक्ट करेंगे, self breakage expiry wastage, enter, बाकी कुछ नहीं करना है, कर दिया। अब यहां पर आपको लेना है क्वांटिटी, यहां पे क्या सेलेक्ट करना है, क्वांटिटी, ये नोट कर लीजिएगा। यहां तक तो आपको पता है, बस ये समझ लीजिए क्वांटिटी सेलेक्ट करना है। यहां पे गए आप और यहां पे आपको लिखना है माइनस वन, जीरो के बाद निगेटिव हटाना तो माइनस वन, यानी अगर कोई भी स्टॉक जो जीरो से बड़ा हो, माइनस वन या उससे ज्यादा हो, तो वो जीरो हो जाए, ठीक।
अब यहाँ पे कर दीजिए इफेक्टेड, यानी कोई भी ऐसा स्टॉक जिसकी क्वांटिटी माइनस वन या उससे ज्यादा हो, वो स्टॉक क्या हो, जीरो हो जाए। अब हमें कुछ नहीं करना है, वो स्क्रैप में ट्रांसफर हो जाएगा, मेन स्टोर से जीरो हो जाएगा। देखिए एंटर करें। अब सॉफ्टवेयर को पता भी नहीं है कि आपके कितने ऐसे आइटम, आपको याद भी नहीं कितने ऐसे आइटम है जो जीरो है, निगेटिव में है। एंटर करिए, कंपनी सेलेक्ट कर लीजिए, सिप्ला, रैनबैक्सी, सन फार्मा, एंटर। ये देखो आइटम टी क्यू के वन पीस, आइटम टी क्यू के sixty seven piece, item new two के सेवन पीस, ओमेज डी के सत्रह पीस और वीटा फॉल के पंद्रह पीस। और मैंने आपको बताया, ये पहले ही मैंने क्लियर किया है कि स्टॉक इशू और स्टॉक रिसीव वाउचर से जब एंट्री कर, करते हैं हम, तो केवल हमारा इन्वेंट्री पार्ट इफेक्ट होता है, हमारे स्टॉक पे इंपैक्ट पड़ता है, अकाउंट पे कोई। अब जैसे ही टैप करके सेव करेंगे, अब जरा स्टॉक चेक करिए, ये देखिए ओमेज डी टेस्ट फोर, कोई भी निगेटिव अब आपको दिख रहा है, ठीक है ना। तो अगर आप किसी भी स्टॉक, सर वो मुझे दिखा दीजिएगा सर, अनिकेत सर उसके लिए मुझे एनी डेस्क दिखा दीजिएगा, ठीक है ना। मंडे को एनी डेस्क दिखाइए, मैं करवा दूंगा। अगर मैं आप लोगों को कोई चीज सिखाता हूं और आपके सिस्टम में वो नहीं होती है तो प्लीज एनी डेस्क दिखा दिया करिए, मैं दो मिनट में कर दूंगा, ठीक है। एक बार मैं फिर से करके दिखा रहा हूं मैं क्या सिखा रहा था, ठीक है, क्योंकि जनरली क्वेश्चन पूछा जाता है कि जैसे मान लीजिए मेरा ये आइटम्स हैं, एक बार मैं बिलिंग निगेटिव में कर देता हूँ, एमलोगार्ड बारह पीस, एक मिनट दीजिएगा मुझे सर, डाटा रेडी कर लूँ। आइटम टीबी दस पीस, आइटम टी क्यू पंद्रह पीस, मैंने निगेटिव कर दिया सारा, ठीक। अब देखिए, अब क्वेश्चन ये था कि सर हमारे बहुत सारे स्टॉक निगेटिव में दिखाते हैं, हमने कहा तो हम कहते हैं वो जीरो हो जाए सर, पता ही नहीं चलता, हम जीरो करके और अभी जितना दुकान में माल पड़ा है उतना ओपनिंग में चढ़ा के खत्म कर देंगे, सही हो जाएगा हमारा। तो ये निगेटिव पहले हटाएंगे तभी तो करेंगे। तो सभी अपने जितने आपके दो हज़ार आइटम में से जितने भी स्टॉक, सर वो तो जीरो हो जाएगा, वो वो स्क्रैप में जाता है ये स्टॉक। मैं भी आपको प्रैक्टिकल करके दिखा दे रहा हूं, मैं प्रैक्टिकल करके दिखा दे रहा हूं। मैंने भी तो बिल बनाया है ना, देखिए मैंने भी तो बिल बनाया है ना सर। ये देखिए जब मैंने ये सेल बिल बनाया है, मैं समझ गया क्वेश्चन, ये जब बिल मैंने बनाया है तभी तो इस स्टॉक निगेटिव में गए हैं, ठीक है ना। तो मैं दिखा देता हूं आपको कि बिल पे क्या इंपैक्ट पड़ेगा। बिल पे कोई इंपैक्ट नहीं पड़ेगा। अभी आपका क्वेश्चन ये है कि जितना भी मेरा निगेटिव स्टॉक शो हो रहा है वो जीरो हो जाए, तो कुछ नहीं करना है आपको। ट्रांजैक्शन स्टॉक इशू न्यू, यहां पे आप सेल्फ ब्रेकरेज एक्सपायरी सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद क्वांटिटी सेलेक्ट करना है आपको।
यहाँ क्वांटिटी सेलेक्ट करिए और यहाँ माइनस वन कर दीजिए और यहाँ निगेटिव इफेक्टेड कर दीजिए, बस इतना काम। मेन अगर आप बात करेंगे सभी स्टॉक को जीरो करेंगे तो ये वाला है मेन, बाकी सेल्फ ब्रेक एक्सपायरी तो जानते ही हैं आप लोग। जैसे ही हम इस पे एंटर करेंगे, कंपनी सेलेक्ट कर लीजिए, ठीक, एंटर, ये देखिए उसने उठा लिया, ठीक, टैब दिया और सेव कर लिया, ठीक। अब स्टॉक चेक करिए, तो पहले स्टॉक फिर वो बिल भी दिखा देते हैं। स्टॉक हमारा जीरो हो गया, एमलो गार्ड देखिए सब जीरो हो गया, कोई निगेटिव नहीं आ रहा है, ठीक। अब बिल देखिए, बिल वैसे का वैसा ही रहेगा जो अभी बिल बनाए हैं, ये देखिए बिल वैसे का वैसे ही है, दस। अब समझ में आ गया सर, बिल पे कोई इंपैक्ट नहीं पड़ेगा। पॉइंट क्लियर है, आगे बढ़े। अब कल हम लोग, जो कि मैं बता बता रहा था आप लोगों को कि कल हम लोग बड़ा अच्छा पॉइंट डिस्कस कर रहे थे, ठीक है। <clears throat> तो मैंने ये जो चीजें क्वेश्चंस हमारे कल रेज हुए थे एक अंकेश जी की तरफ से, <laughs> एक था हमारा कि अगर हमारी एक ही पार्टी के दो स्टोर हैं तो हम उस पार्टी को जब बिल करते हैं तो हम कहते हैं ए ए आउटलेट पे माल जा रहा है तो बिल में ए आउटलेट प्रिंट होना चाहिए, और बी आउटलेट पे जब माल जा रहा है तो बी आउटलेट प्रिंट होना चाहिए, तो उसको कैसे मैनेज करेंगे, समझ में आ गया। अब देखिए मैंने क्यों लिया, हो सकता है आप में से पच्चीस लोगों में से कोई हो सकता है कभी ये चीज आपके सामने आ जाए तो आपको तरीका पता है, ठीक। फिर दूसरा मैंने बताया कि मान लीजिए आपके बहुत सारे स्टॉक है जो निगेटिव हैं और आप चाहते हो उनको एक साथ जीरो करना चाहते हो, तो वो भी तरीका आपको समझ में आ गया। अब भाई हम लोगों का टॉपिक चल रहा था, क्या टॉपिक चल रहा था, लेजर मॉडिफाई, कि अगर हम किसी लेजर को मॉडिफाई करते हैं तो उसकी शॉर्टकट की हमने बताई थी कि लिस्ट ऑफ लेजर में उस लेजर पे अगर हम F3 press कर देंगे तो सॉफ्टवेयर हमें लेजर मॉडिफाई करने का ऑप्शन देगा, F3 किया। तो मैंने बताया था लेजर को बनाते समय अगर उसमें कुछ गलती हो गई है उसको सही करना है, लेजर का नाम गलत हो गया, ओपनिंग बैलेंस गलत डाल दिया, जीएसटी नंबर नहीं डाला है, तो उसको सही करने के लिए तो आप लेजर डिटेल में जाते हैं और यहाँ ऑप्शन आता है एग्जिट मॉडिफाई जीएसटी वेरिफिकेशन, तो मॉडिफाई पे क्लिक करेंगे और लेजर बनाते समय जो गलती की है उसको आप चेंज कर लोगे। लेकिन क्वेश्चन आता है कि ये जो लेजर को जब हम मॉडिफाई करने जा रहे हैं किसी लेजर को F3 करके, तो ये जो सर जो बाकी के ऑप्शन दिए अदर डिटेल, ज्वाइन, नोट्स, इनका क्या यूज होता है? तो सबसे इंपॉर्टेंट इसमें होता है अदर डिटेल। तो क्वेश्चन आता है लेजर बनाने के बाद, आप लोग आंसर दीजिएगा, लेजर बनाने के बाद कौन से लेजर्स होते हैं जिनमें अदर डिटेल फीड की जाती है? अदर डिटेल किन टाइप्स के लेजर में हम सेट करते हैं? फटाफट चैट बॉक्स में लिख के बताइए, बोलिएगा नहीं चैट, बोलिएगा नहीं चैट बॉक्स में, ताकि चैट बॉक्स में आंसर पता चलता है ना।
Sir data
लेजर बनाने के, लेजर मॉडिफाई करते समय कौन से लेजर होते हैं जिनमें हम अदर डिटेल्स फीड करते हैं? हाँ जी, आठ आठ ही इतने लोग हैं, आठ दस ही लोगों ने आंसर दिया भाई, सभी लोग बताओ। बिल्कुल सही, डेटर एंड क्रेडिटर, शॉर्ट में लिख दिया करिए मनोज जी, कोई बात नहीं, बिल्कुल सही बताया सभी लोगों ने कि ये लेजर को मॉडिफाई करते समय जो ऑप्शन आ रहा है अदर डिटेल की फील्ड, ये केवल दो टाइप्स के लेजर में सेट की जाती है, डेटर्स के लेजर में और क्रेडिटर के लेजर में। अगला क्वेश्चन, अगले क्वेश्चन का आंसर दीजिए कि चलो आपको ये समझ में आ गया जो फील्ड हमें सेट करनी है, जो जो इतने बड़े इतने ज्यादा ये पेज पूरा खुल के आए हैं, जो सेटिंग करेंगे ये दो टाइप्स के लेजर में होगी, डेटर्स के लेजर में या क्रेडिटर के लेजर में। तो क्वेश्चन आता है, अगला क्वेश्चन मेरा ये रेज होता है कि आपको ये पता चल गया कि अदर डिटेल की फील्ड केवल दो टाइप्स के लेजर में सेट होती है, डेटर और क्रेडिटर में। तो अगला क्वेश्चन है कि डेटर और क्रेडिटर में भी ज्यादा किसके में अदर सेट होगी, ज्यादा यूज किसके में किया जाएगा? नहीं मिलेगा, ज्यादा यूज किस लेजर में सेट होगा, डेटर में या क्रेडिटर में? बिल्कुल सही, नहीं दिनेश सर डेटर में, क्रेडिटर में नहीं, डेटर में। यानी हमारा कहना है कि वो अदर, अदर डिटेल की जो ये फील्ड्स जो ये सेट करते हैं ये मोस्टली डेटर और क्रेडिटर में सेट होती है, और उसमें भी डेटर के लेजर में ज्यादा यूज होती है, क्रेडिटर में कम होती है, डेटर में ज्यादा होती है। ठीक, तो कल इसी टॉपिक को हम लोग डिस्कस कर रहे थे, तो इसी टॉपिक के लिए आप लोगों को भी पता है कि हम लोगों ने क्लास रखी है, तो अब इस टॉपिक को हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मान लीजिए मैं एक नया ही लेजर बना लेता हूं, मिस्टर ए के इंडिया लिमिटेड, ठीक, जीएसटी नंबर डाल देते हैं, ठीक, सेव कर लिया, ठीक, मिस्टर ए के लिमिटेड। अब देखिए जब इसको हम F3 कर रहे हैं तो यहाँ एक ऑप्शन आ रहा है अदर डिटेल, एंटर किया तो ये जो जी ऊपर से नीचे तक जितना दिख रहा है सब हमें सीखना है, ये सारी चीजें यूजफुल हैं। ठीक, नंबर वन इसमें हाँ ये जरूर कह सकता हूं कुछ पॉइंट होलसेल के हैं, कुछ पॉइंट रिटेल के हैं। नंबर वन नोट, नोट का क्या यूज होता है? जैसे कि अब आप ही में से किसी अक्षय जी ने कहा सर मार्ग में ऐसा हो सकता है क्या कि अगर हम किसी कस्टमर को बिल बनाएं तो बिलिंग के टाइम पे हम उसका कुछ रिमार्क लिखना चाहते हैं जिससे हमें बिलिंग के समय पे ही पता चल जाए कि कस्टमर कैसा है। तो उनका कहना है कि जैसे एके लिमिटेड जो है, एके इंडिया लिमिटेड जो है, ये पेमेंट देने में बड़ा आनाकानी करते हैं, माल तो उधार ले जाते हैं, उधार लेते समय तो बोलते हैं सर कल दूंगा, परसों दे दूंगा, बहुत जल्दी दे दूंगा, लेकिन पेमेंट देने में बहुत आनाकानी करते हैं। या मिस्टर एके लिमिटेड जो हैं, ये जो चेक से पेमेंट करते हैं तो इनके चेक बहुत ज्यादा बाउंस होते हैं। तो कुछ भी रिमार्क ताकि बिलिंग के टाइम पे वो आपको रिफ्लेक्ट हो जाए, ताकि आप उस बिलिंग के टाइम पे उस चीज के बिहाफ पे डिसीजन ले सकें। तो यही F3 करते हैं अदर, हमने कहा ये ना मिस्टर ए के इंडिया लिमिटेड जो है वो बड़ा लेट पेमेंट करते हैं, लेट पेमेंट यानी पैसा फंसा रहता है, ठीक, ये लेट पेमेंट यहाँ डाल दिया। अब देखिए बड़ा यूजफुल ऑप्शन है ये। तो अब मान लीजिए मिस्टर ए के लिमिटेड हम हमारे यहाँ सामान लेने आए, तो जब हम इनको बिल बनाने जाएंगे तो जैसे ही मिस्टर ए के लिमिटेड सेलेक्ट करेंगे तो भाई हमें थोड़ी ना पता है मिस्टर ए के लिमिटेड के बारे में कौन है, क्या है, कैसे है कस्टमर। एंटर, ये देखिए बिलिंग के टाइम पे ही रिमार्क शो हो गया कि ये लेट पेमेंट करते हैं, तो मैं तुरंत इनका स्केप करके आउटस्टैंडिंग बैलेंस देखूंगा और मैं ये उतना ही उधार दूंगा जितना मुझे लगता है कि भाई इतना पैसा फंसा रहे तो कोई दिक्कत नहीं। तो ये रिमार्क कस्टमर टू कस्टमर आपके ऊपर डिपेंड करे, यानी अगर आप किसी कस्टमर के रिगार्डिंग कोई रिमार्क डालना चाहते हो और आप ये चाहते हो कि जब हम उस कस्टमर को अपने यहाँ से बिल बनाएं तो वो रिमार्क हमारे सामने शो हो जाए ताकि उसके बिहाफ पे बिलिंग करते समय हम डिसीजन ले सकें। वो एक्सवाइजेड कोई भाई अच्छा कस्टमर होगा, हो सकता है ओल्ड कस्टमर है, आप यहाँ ओल्ड कस्टमर लिख दीजिए, तो हो सकता है कुछ ज्यादा सामान मांग रहा हो, दे दीजिए भाई पुराना कस्टमर है कहाँ जाएगा, दे दे, ठीक है। तो ये यानी अगर अदर डिटेल में कस्टमर के रिगार्डिंग हम नोट सेट, और ये नोट की कोई लिमिट नहीं है, ऐसा नहीं छोटा नहीं, कुछ भी लिख सकते हैं, देखिए जितना आप चाहें उतना लिख सकते हैं उसके बारे में, ठीक है। तो वो बिलिंग करते समय आपको रिफ्लेक्ट होगा। अगला, फिर हमने डिस्कस किया था आइटम डिस्काउंट। जैसे मान लीजिए बहुत सा होलसेल में ये फीचर ज्यादा यूज होता है, बट समझिए काम आपके भी आएगा। जैसे मान लीजिए कुछ लोग हमसे कहते हैं सर हमारे मान लो सत्तर अस्सी कस्टमर हैं, हमने कहा ठीक है, तो हम कस्टमर वाइज डिस्काउंट देते हैं। ये हमारा पुराना कस्टमर है इसको सात परसेंट दे देंगे, ये लॉयल कस्टमर है इसको पांच परसेंट दे देंगे, ये न्यू कस्टमर है इसको दो परसेंट। यानी हमने अब ये यहाँ पे हमने कहा मिस्टर ए के इंडिया लिमिटेड को कि मिस्टर ए के इंडिया लिमिटेड आप मेरे यहाँ से कोई भी माल परचेज करिए, आपको कोई भी सामान हमारे यहाँ से लेंगे तो उस पे हम साढ़े चार परसेंट का डिस्काउंट आपको देंगे। बीसी अभी छोड़ दीजिए। तो यहाँ पे जो आइटम डिस्काउंट लिखा है इसका मतलब आइटम डिस्काउंट नहीं है, इसका मतलब है पार्टी वाइज डिस्काउंट। हमने कहा एके इंडिया लिमिटेड को कि आप मेरे यहाँ से कोई भी माल परचेज करेंगे तो हम आपको साढ़े चार परसेंट का डिस्काउंट देंगे, ठीक है, सेव कर लिया। अब देखिए, अब अच्छा मुझे बताइए, हम अब यहां देखिए, एक चीज देखिए, हम बिल बना रहे हैं इंडिया लिमिटेड को, एंटर, तो हम आइटम में भी डिस्काउंट सेट कर सकते हैं ना। हमने कहा F3 की आइटम पे, हमने कहा आइटम YL हमारे यहां से किसी भी कस्टमर को बेचा जाए तो दस परसेंट का डिस्काउंट जाना चाहिए। तो ये आइटम वाइज डिस्काउंट हो गया कि आइटम YL हमारे यहां से किसी भी कस्टमर को बेचा जाएगा दस परसेंट का डिस्काउंट जाएगा। प्लीज म्यूट कर लीजिएगा।
जैसे हमने कहा आइटम एम के, हमने कहा हमारे यहाँ से किसी भी कस्टमर को आइटम एम के बेचा जाएगा तो ये डिस्काउंट हमने फिक्स कर दिया, तीन परसेंट का डिस्काउंट जाएगा। अब एक बार प्रैक्टिकल दिखा देता हूँ। आइटम डिस्काउंट का मतलब ये हुआ अनकंडीशनल डिस्काउंट। आइटम एम के हमारे यहाँ से किसी भी कस्टमर को हम बिल बनाएंगे तो बिलिंग करते समय सॉफ्टवेयर ऑटोमेटिक इस आइटम पे बिल के टाइम पे तीन परसेंट का डिस्काउंट पिक कर लेगा। मैं दिखाता हूं, ये देखिए, एंटर, देखिए मिस्टर ए एन को सामान बेच रहे हैं, आइटम वाई एल बेच रहे हैं, जरा देखिएगा, ये देखिए, ये देखिए दस परसेंट डिस्काउंट पिक कर लिया। ठीक, हमने आइटम एम के बेचा तो आइटम एम के हमने कहा किसी कस्टमर को बेचा जाएगा तीन परसेंट का डिस्काउंट जाएगा, ये देखिए तीन परसेंट जा रहा है, तो ये तो आइटम वाइज काम कर रहा है। ठीक, अब आप कहते हो मिस्टर ए के इंडिया लिमिटेड को आपने बोला कि देखो भाई हमारे यहाँ दो हजार आइटम है, दो हजार आइटम में से आप हमारे यहाँ से कोई भी माल परचेस करोगे हम आपको साढ़े छह परसेंट का डिस्काउंट देंगे। तो अगर हमने इनके लेजर में अदर डिटेल में जाके साढ़े चार परसेंट डिस्काउंट सेट कर दिया तो अब मिस्टर ए के इंडिया लिमिटेड को हमारे यहाँ से कोई भी सामान बेचा जाएगा सभी आइटम पे साढ़े चार परसेंट का डिस्काउंट सॉफ्टवेयर ऑटोमेटिक पिक करेगा। दो चीजें मैंने कल बताई थी, वो रिपीट कर रहा हूं। अगर हम पार्टी के अदर डिटेल में जो सेट करते हैं, पहली चीज उस पार्टी को कोई भी आइटम बेचेंगे सभी पे एप्लीकेबल होगा। दूसरी चीज, वही चीज आप पार्टी अदर डिटेल में सेट कर रहे हो और वही चीज आइटम क्रिएट करते समय भी है, तो आइटम वाला काम नहीं करेगा पार्टी। यानी अगर हमने यहाँ साढ़े चार परसेंट डिस्काउंट सेट कर दिया तो इस पार्टी को हम अपने यहाँ से कोई भी सामान बेचेंगे, चाहे आइटम पे डिस्काउंट हो चाहे ना हो, चाहे साढ़े चार परसेंट से आइटम पे ज्यादा डिस्काउंट हो या कम हो, उस पार्टी को कोई भी आइटम बेचा जाएगा साढ़े चार परसेंट ही डिस्काउंट जाएगा। दिखा देता हूं मैं, ये देखिए। अब देखिए मिस्टर ए के इंडिया लिमिटेड को सामान बेच रहे हैं, आइटम एम के, आइटम एम के पे कितना डिस्काउंट है? तीन परसेंट, और कस्टमर को तीन परसेंट देते हैं। पर्टिकुलर आइटम की बात नहीं कर रहा हूं, लेकिन हमने बोला कि मिस्टर ए के लिमिटेड को हमारे यहां से कोई भी माल बेचा जाएगा तो साढ़े चार का, देखिए एंटर, ये देखिए कोई भी आइटम बेचिए, हमने आइटम एल बेचा, इस पे कितना डिस्काउंट था? दस परसेंट, तो दस नहीं जाएगा, इनको जाएगा साढ़े चार ही। ये देखिए, चाहे आइटम पे कोई भी आइटम बेच के देख लीजिए, ये देखिए, I think समझ में आ गया होगा, कल भी पढ़ाया था मैंने ये पॉइंट। तो इसको हम लोग पार्टी वाइज डिस्काउंट बोलते हैं, यानी आइटम में डिस्काउंट हो ना हो, पार्टी में जो सेट किया उससे ज्यादा हो कम हो, कोई फर्क नहीं पड़ता, जो आपने यहाँ डिस्काउंट सेट किया वही जाएगा। फिर हमने बीसीए भी छोड़ दिए। फिर हमने कल चर्चा की थी कलेक्शन डिस्काउंट की, तो मैंने आपको, हाँ सर बताइए सर।
गौरव जी मेरा मेरा एक सवाल था।
जो अभी आपने बताया कि हमने आइटम मास्टर में मॉडिफाई करके एक आइटम डिस्काउंट डाल दिया, और, और हम पा- जब स्टॉक को परचेज में चढ़ाते हैं तो वहां पर भी बैच वाइज स्टॉक में हम डिस्काउंट डालते हैं।
हाँ, अभी मैं जो आप Sir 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 sir, sir रुको, अभी वो जो क्वेश्चन आप पूछ रहे हो ना, वो क्वेश्चन मैं पढ़ाऊंगा, वो अभी मैंने बताया, मैं समझ गया आपकी बात, मैं समझ गया।
Sales discount. सर आप सर आप आप जब आप जब पढ़ाओगे जब पढ़ाओगे अब मुझे आज याद है तो मैं तो आज ही अपनी जिज्ञासा शांत करना चाहता हूँ।
ना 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 ना, मैं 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 आपको बताऊं, मैं वो वो चीज मैं सोच रहा था इससे पहले ही पढ़ा दूं, ठीक है ना, लेकिन एक काम करता हूं, मैं बताऊंगा, दो दिन का समय दीजिए, एक बार ये कंप्लीट करके ना उसी पे आता हूं।
जी।
क्वेश्चन ये होता है कि अगर आइटम के रेट रेट हर बार चेंज हो रहे हैं तो उसको कैसे मैनेज किया जाए, क्या आइटम मास्टर में रेट चेंज किया जाए या कहाँ चेंज किया जाए, बैच में किया जाए।
जी।
आइटम मास्टर में रेट चेंज करेंगे तो क्या दिक्कत होगी, बैच में रेट कब चेंज करते हैं, ये सारी चीजें मैं बताऊंगा, मुझे याद है, कोर्स में ही है आपके, टॉपिक आएगा आपके पास, ठीक है सर, निश्चिंत रहिए।
जी। हाँ, अभी तक अभी सिर्फ इतना बता दीजिए कि ये दोनों डिस्काउंट आपस में क्लैश करेंगे क्या?
नहीं, अब मैं आपको, आप बताइए, बैच में भी होगा तो यही पिक करेगा पार्टी वाला।
नहीं, बैच में भी डिस्काउंट डाल दिया आइटम में और आइटम मास्टर में भी डिस्काउंट डाल दिया।
ना ना, बै, बैच वाइज चलेगा, आइटम वाइज नहीं चलेगा सर,
Okay, thank you.
ठीक है, बैच वाइज पिक करेगा। अब इधर देखिए, अगला है कलेक्शन डिस्काउंट। कलेक्शन डिस्काउंट का संबंध होता है, जैसे मान लीजिए कोई कस्टमर है हमारे, मान लीजिए मान लीजिए कस्टमर हमारे मिस्टर विनय, ठीक है, हम मिस्टर विनय को उधार सामान देते हैं, ध्यान समझिएगा, ठीक है, मिस्टर विनय हमारे कस्टमर हैं और मिस्टर विनय को हम उधार में सामान देते हैं। तो मिस्टर विनय को हमने कहा, अदर डिटेल में गए, मिस्टर विनय को हमने एक बात बोली, हमने कहा मिस्टर विनय जी हम आपको कोई भी उधार सामान देंगे तो अगर बिल डेट से उस बिल अमाउंट का पेमेंट आप पांच दिन के अंदर कर देते हो या चार दिन के अंदर कर देते हो, वो दिन आपके ऊपर डिपेंड करता है, तो हम आपको उस टोटल बिल वैल्यू पे दस परसेंट का डिस्काउंट देंगे। नहीं समझ में आया? जैसे मान लीजिए कि मैंने रवि जी को दस हजार का उधार सामान बेचा, आज पच्चीस तारीख थी, दस हजार का उधार सामान बेचा, तो रवि जी का आउटस्टैंडिंग बैलेंस कितना है, दस हजार रुपए। रवि जी को मैंने ऑफर किया कि रवि जी अगर ये पेमेंट आप तीन दिन के अंदर करते हो तो इस बिल वैल्यू पे हम आपको दस परसेंट का डिस्काउंट दे देंगे, यानी तीन दिन के अंदर देते हो तो दस हजार मत देना, नौ हजार दे देना, हिसाब किताब बराबर हो जाएगा, ठीक है। तो कलेक्शन डिस्काउंट का संबंध पेमेंट को कलेक्ट करने से होता है। अब देखिए प्रैक्टिकली मैं करके दिखाता हूं। हमने मिस्टर विनय को बोला कि अगर हम आपको कोई भी उधार सामान देंगे और उसका पेमेंट आप बिल रेट से इतने दिन के अंदर करते हो तो हम दस परसेंट का आपको डिस्काउंट दे देंगे। लेकिन कलेक्शन डिस्काउंट अगर आप सेट कर रहे हो तो यहां पर क्रेडिट डेज डालना जरूरी है। अगर आप क्रेडिट डेज नहीं डालते हो तो कलेक्शन डिस्काउंट काम नहीं करेगा, ये को इस बात को ध्यान रखिएगा, क्योंकि कंडीशन तो दोगे ना सॉफ्टवेयर को, कंडीशन तो आप दोगे। हमने बोला मिस्टर विनय को हम आपको कोई भी उधार सामान दे और उसका पेमेंट करंट बिल डेट से अगर आप तीन दिन के अंदर करते हो तो जितना भी बिल अमाउंट होगा उस पर हम दस परसेंट का डिस्काउंट दे देंगे। ठीक, सेव कर लिया। अब देखिए मिस्टर विनय जी को सामान बेच रहे हैं, हमने टेस्ट आइटम बेच दिया दस पीस, पांच ले लेते हैं। ठीक, हमने टेस्ट फाइव ले लिया दस पीस। ठीक, हमने आइटम वाई एल ले लिया दस पीस। बिल कितने का बना? सात हजार सात सॉरी सात सौ अस्सी रुपए का। हम कब माल बेच रहे हैं? पच्चीस फरवरी को। तो हमने मिस्टर विनय को बोला कि आज हम तुम्हें सात सौ अस्सी रुपए का उधार सामान दे रहे हैं और अगर ये पेमेंट तुम मुझे पच्चीस तारीख से तीन दिन के अंदर देते हो, यानी अगर ये सात सौ अस्सी रुपए आप जो आज उधार सात सौ अस्सी का ले जा रहे हो, ये पैसा आप अगर तीन दिन के अंदर हमें दोगे तो हम सात सौ अस्सी पे आपको दस परसेंट का डिस्काउंट दे देंगे। तो मिस्टर विनय जी ने कहा ठीक है। अब मुझे थोड़ी ना मालूम है कि इनको कलेक्शन डिस्काउंट देना है या नहीं देना है। विनय जी तीन दिन बाद, मतलब पच्चीस को बेचा, सत्ताईस को मेरे पास आए, कहें सर अपना पैसा ले लो। हमने कहा ठीक है। रिसिप्ट वाउचर में गए, एंटर किया, छब्बीस तारीख को मान लो दे रहे हैं, ठीक, एंटर मिस्टर विनय, ये सात सौ एंटर। तो मिस्टर विनय का हमने कहा सात सौ अस्सी दे दो, कह रहे हैं सर कुछ डिस्काउंट वगैरह के लिए भी बोले थे आप, हमने कहा देख लेते हैं। सात सौ अस्सी से मैं काटूंगा तो बैलेंस पूरा जीरो करूंगा इनको। अगर अब इनको डिस्काउंट मिलना होगा तो देखो यहाँ पे शॉर्ट इन एक्सेस मतलब डिस्काउंट हमारे लिए नुकसान है तो डेबिट होता है, तो शॉर्ट इन एक्सेस चला अठहत्तर रुपए, हमने कहा हाँ अठहत्तर रुपए आपके लिए छोड़ दिए हैं, टाइम से पहले पैसा दे रहे हो, यानी वो हमें कैश कितना देंगे, सात सौ दो रुपए। तो अगर आपने किसी में कलेक्शन डिस्काउंट सेट कर रखा है और जो टाइम फ्रेम है उसके अंदर वो पेमेंट कर रहे हैं तो सॉफ्टवेयर उतना कलेक्शन, यानी आपको मिलना था सात सौ अस्सी रुपए, मिला कितना सात सौ, तो अठहत्तर रुपए आपका नुकसान हो गया, डिस्काउंट दे दिया आपको। ठीक, आगे बढ़ते हैं, ध्यान समझिएगा। हम्म, अगला लेजर को एफ थ्री करते हैं अदर डिटेल में। अब देखिए ध्यान को, मेरी बात ध्यान समझिएगा, मिनिमम मार्जिन, ये पॉइंट आप लोगों ने पढ़ा हुआ है, बिल्कुल बिल्कुल वैसे ही काम करेगा सर, बिल्कुल वैसे ही कृष्ण जी काम करेगा। अब देखिए यहाँ पे अदर, जब लेजर में हम अदर डिटेल में जा रहे हैं तो वहां एक फील्ड आ रही है मिनिमम मार्जिन, ठीक, और ये ऑप्शन मिनिमम मार्जिन का आपने एक जगह और पढ़ा था, पहले मैं वो दिखा दूं, ठीक है। देखिए जैसे मान लीजिए आइटम नहीं, कोई ऐसा आइटम लेते हैं जिसमें कैलकुलेशन इजी हो। चलिए मैंने ले लिया एजमिन कैप। एजमिन कैप देखिए हम दो सौ रुपए में खरीदते हैं, जरा ध्यान दीजिएगा, दो सौ रुपए इसका परचेज रेट है और सेल रेट क्या है, चार सौ रुपए। देख रहे हैं, दो सौ रुपए में खरीदते हैं, चार सौ रुपए में बेच देते हैं। समझना मेरी बात को। तो जब आइटम हम क्रिएट करते हैं, आइटम हम मॉडिफाई करते हैं, तो वहां एक ऑप्शन आता है मिनिमम मार्जिन का, देख रहे हैं ना, यहाँ पे एक ऑप्शन आ रहा है मिनिमम मार्जिन का। तो जरा मैं अनम्यूट कर रहा हूं, आप लोगों ने आइटम क्रिएशन पढ़ रखा है, जरा मुझे बताएंगे इसका क्या यूज होता है। आइटम क्रिएट करते समय या आइटम मॉडिफाई करते समय एक ऑप्शन आता है मिनिमम मार्जिन, इसका क्या यूज होता है? यहाँ पे जो हम सेट करते हैं, मान लो ये परसेंटेज में सेट करना है, इसका क्या यूज है, कोई बताएगा मुझे?
सर इस साइट पे कम से कम जो मार्जिन रखेंगे उतना हमारे बिल में शो करेगा।
शो करे नहीं,
सर मिनिमम मार्जिन से अगर कम अ, होगा तो अलर्ट करेगा।
हाँ बिल्कुल सही, मिन, बिल्कुल आप बिल्कुल परफेक्ट बोला है सर ने कि जैसे मान लीजिए ये आइटम हम दो सौ रुपए में खरीदते हैं, चार सौ रुपए में बेचते हैं, तो हमने कहा कि इस आइटम पे हमें मिनिमम सिक्सटी परसेंट का मार्जिन तो कमाना ही कमाना है।
अलर्ट।
तो इसका मतलब ये नहीं हुआ कि हमें इस आइटम पे साठ परसेंट मार्जिन कमाना है, इसका मतलब ये हुआ कि अगर हम एजमिन कैप किसी कस्टमर को बेच रहे हैं और उस आइटम को सेल करने पे हमें साठ परसेंट से कम मार्जिन मिल रहा है, तो सॉफ्टवेयर हमको अलर्ट करे कि आपको मार्जिन लॉस हो रहा है। ये भी आपका बड़ा अच्छा फीचर है। जैसे मान लीजिए भाई डिस्काउंट देते वक्त तो पता चलता नहीं है, आपने कहा दो सौ रुपए का सामान हम चार सौ रुपए में बेचते हैं, तो अभी आपने कहा कि इस पे मुझे मिनिमम साठ परसेंट तो कमाना ही कमाना है। तो सॉफ्टवेयर से आप ये नहीं कह रहे हो कि साठ परसेंट कमाना है, सॉफ्टवेयर से आप ये कह रहे हो कि एजमिन कैप अगर हम किसी कस्टमर को बिल में बेचें और उस पर हमें साठ परसेंट से कम प्रॉफिट हो रहा हो तो सॉफ्टवेयर हमको अलर्ट कर दे। अब इधर देखिए एफ ट्वेल्व से कैलकुलेटर ऑन होता है, दो सौ रुपए परचेज रेट है, कॉस्ट मान लीजिए कॉस्ट है दो सौ रुपए, दो सौ रुपए का साठ परसेंट कितना हुआ, एक सौ बीस रुपए, तो एक सौ बीस और परचेज रेट दो सौ रुपए, यानी तीन सौ बीस से अगर हम कम में किसी कस्टमर को बेचें तो सॉफ्टवेयर हमको अलर्ट कर। तो ये तो हमने आइटम में सेट किया, अब प्रैक्टिकल करके दिखाता हूं। ये देखिए पढ़ाया हुआ है। अब मान लीजिए मिस्टर विनय को हम सामान बेच रहे हैं एजमिन कैप, हमने कहा एजमिन कैप में हमें साठ परसेंट का प्रॉफिट चाहिए, तो हम सॉफ्टवेयर से ये चाहते हैं कि इस आइटम को बेचने पे हमें साठ परसेंट, अभी देखो अभी कोई अलर्ट नहीं है, कोई दिक्कत नहीं हुई, क्यों? क्योंकि साठ परसेंट से ज्यादा हम प्रॉफिट कमा रहे हैं। अब देखिए इसके रेट को हम चेंज कर देते हैं, यही हम सामान तीन सौ में बेच रहे हैं, ये सामान हम कितने में बेच रहे हैं, रेट क्या लगाया तीन सौ रुपए। अब देखिए ये देखिए सॉफ्टवेयर ने आपको अलर्ट दे दिया कि भैया आपका इसका लागत है दो सौ रुपए, आपने डिसाइड किया है कि साठ परसेंट मुनाफा कमाना है इस पे, तो दो सौ का साठ परसेंट कितना हुआ, एक सौ बीस रुपए, तो तीन सौ बीस में बेचना चाहिए। आप बेच रहे हो तीन सौ रुपए में, तो बीस रुपए का मार्जिन लॉस हो रहा है। तो मार्जिन लॉस का मतलब, अच्छा मुझे एक बार चैट बॉक्स में लिख के बताओ, क्या एक्चुअल में आपको ये लॉस हो रहा है? क्या वास्तव में अगर ये बिल बना दो क्या वास्तव में आपको नुकसान हो रहा है? नहीं, वास्तव में क्या नुकसान है? दो सौ रुपए लागत का सामान तीन सौ रुपए में बेच रहे हैं, वास्तव में क्या नुकसान है? तो ये अलर्ट कर रहा है कि अब ये वेट का मतलब आप किसी से पूछोगे कि बेचें या ना बेचें, यस करोगे तो बिल बन जाएगा। मार्जिन लॉस का मतलब प्रॉफिट में कमी, जहां आपको एक सौ बीस रुपए प्रॉफिट कमाना चाहिए था वहां आप सौ रुपए उस आइटम पे कमा रहे हो। तो हर आइटम पे हम अलग अलग मार्जिन सेट कर सकते हैं। जैसे कैंडी दस रुपए में खरीदते हैं, बीस रुपए में बेचते हैं। हमने कहा इस आइटम पे मुझे पचास परसेंट का मुनाफा कमाना है, यानी हम अपने यहाँ से किसी भी कस्टमर को बिल कैंडी सेल करें और उसको सेल करने पे हमें पचास रुपए से कम मुनाफा हो, तो सॉरी पचास परसेंट से कम मुनाफा हो तो बता दे। तो दस रुपए का पचास परसेंट कितना होता है, पांच रुपए, यानी पंद्रह रुपए से कम बेचेंगे तो बता देगा। तो हमने इसको बेच दिया चौदह रुपए में। ये देखिए सॉफ्टवेयर ने तुरंत अलर्ट कर, कॉस्ट सॉफ्टवेयर ने बता दिया लागत आपकी है नौ रुपए पचास पैसे, पचास परसेंट जोड़ दिया तो चौदह रुपए पच्चीस पैसे में बेचना चाहिए था, चौदह रुपए में बेच रहे हो तो पच्चीस पैसे का नुकसान हो रहा है, बेचना है यस कर दिए, बिल बन जाएगा। तो ये तो अलग अलग आइटम वाइज हुआ, अलग अलग आइटम में अलग अलग मार्जिन परसेंटेज सेट कर सकते हो। अब हम बात करते हैं पार्टी में जो अदर डिटेल में मार्जिन दिया, इसका क्या मतलब है। देखिए इसका मतलब ये होता है कि जैसे मान लीजिए हमने कहा कि विनय जी को, ये कस्टमर वाइज चलेगा, ये पार्टी वाइज चलेगा, कस्टमर वाइज चलेगा, ये पूरा जो कॉन्सेप्ट यहाँ अदर डिटेल में दिया है। हमने कहा अपने स्टाफ से कि भाई देखो मिस्टर विनय को हमारे यहाँ से कोई भी माल बेचा जाए तो उस पे हमें तीन परसेंट, सॉरी थर्टी, म्यूट कर लीजिए।
आओ आओ आओ।
हमने कहा कि मिस्टर विनय को हमारे यहाँ से कोई भी माल बेचा जाए तो हमें मिनिमम चालीस परसेंट का मुनाफा कमाना ही कमाना है। तो हम ये चाहते हैं कि हमारे यहाँ से मिस्टर विनय को कोई भी माल बेचा जा रहा है और कोई भी आइटम सेल करने पे अगर हमें चालीस परसेंट से कम प्रॉफिट हो रहा है उस आइटम पे, तो सॉफ्टवेयर हमको अलर्ट कर दे। तो चालीस परसेंट यहाँ डाल दिया। अब देखिए, अब ये ये आपने सेट कर दिया पार्टी में। अब इंटरेस्टिंग पॉइंट समझिए, यहाँ पे है चालीस परसेंट कि मिस्टर विनय को कोई भी माल बेचा जाए चालीस परसेंट से कम मुनाफा हो तो हमको अलर्ट करे। और ये देखिए यहाँ पे मान लो हम इनको एजमिन कैप बेच रहे हैं, यहाँ हमने सेट किया है साठ परसेंट ये आइटम के अकॉर्डिंग चलेगा कि एजमिन कैप किसी भी कस्टमर को बेचा जाए तो 60% तो प्रॉफिट कमाना, इससे कम पे सॉफ्टवेयर हमको अलर्ट करे। अब बताइए कि अगर एजमिन कैप, अब क्वेश्चन है आप लोगों का, दो सौ रुपए का सामान है, हमने यहाँ साठ परसेंट मार्जिन सेट किया है, पार्टी में चालीस परसेंट सेट किया है। अब मुझे ये बताइएगा दो सौ का एक सौ, तीन सौ बीस होता है साठ परसेंट, अगर यही सामान हम तीन सौ रुपए में बेचें, सोचना दो सौ रुपए कॉस्ट है, पार्टी में सेट किए चालीस परसेंट मार्जिन, इस आइटम में सेट किए साठ परसेंट मार्जिन, हम इसको तीन सौ रुपए में बेच रहे हैं। फटाफट चैट बॉक्स में लिख के बताइए मार्जिन लॉस अलर्ट करेगा या नहीं करेगा? तीन सौ बीस होता है आइटम के अकॉर्डिंग, अलर्ट करेगा? नहीं करेगा, नहीं करेगा। देखिए क्यों नहीं किया सर? भाई आपने आइटम में सेट किया है साठ परसेंट, तो दो सौ का साठ परसेंट होता है एक सौ बीस, दो सौ और एक सौ, तीन सौ बीस, तीन सौ बीस से कम में बेच रहे हैं तो क्यों नहीं करा? क्योंकि आइटम वाला काम नहीं करेगा, पार्टी वाला काम करेगा। अब देखिए दो सौ का चालीस परसेंट कितना होता है? अस्सी रुपए, यही दो सौ सत्तर में बेचे, ये देखो अलर्ट कर दिया। अभी ना दो सौ का चालीस परसेंट दो सौ अस्सी में बेचना चाहिए इस पार्टी, यानी सॉफ्टवेयर ने बता दिया कि भैया विनय जी को कोई माल बेचा जाए तो दो सौ अस्सी में आइटम बिकना चाहिए था, दस रुपए कम पे बेच रहे हैं। तो कहने का मतलब ये है कि अगर हम पर्टिकुलर पार्टी में सेट कर दें कि हम इस पार्टी को हमारे यहाँ से कोई भी माल बेचा जाए मिनिमम इतना मार्जिन हमें कमाना है, तो अगर उससे कम मार्जिन उस, उस, उस पार्टी को बिल बना रहे हैं, कोई आइटम ऐसा उसमें बिल हो रहा है जिसमें उससे कम मार्जिन रिसीव हो रहा है, तो सॉफ्टवेयर हमें अलर्ट कर देगा कि आपको मार्जिन लॉस हो रहा है। चैट बॉक्स में लिख के बताइए क्लियर है या नहीं क्लियर है। तो कंसेप्ट ये है कि अगर यही चीज आइटम में भी सेट है और पार्टी में भी सेट है और वही आइटम इस पार्टी को सेल है, तो आइटम वाला काम नहीं करेगा, पार्टी वाला काम करेगा। ठीक, आगे बढ़ते हैं। ब्रेकरेज एक्सपायरी डिस्काउंट अभी हटा दीजिए, ज्यादा यूजफुल नहीं है। अब हम बात करते हैं वॉल्यूम डिस्काउंट। तो वॉल्यूम डिस्काउंट पार्टी में भी आ रहा है अदर डिटेल में। जब आप आइटम क्रिएट करते हो तो यहां पे भी देखिए वॉल्यूम डिस्काउंट आ रहा है, आ रहा है ना। तो जरा टेस्ट हो जाए, अनम्यूट कर रहा हूं, जरा मुझे आप में से बताइए कोई वॉल्यूम डिस्काउंट क्या होता है, इसका क्या यूज होता है?
For unit wise discount.
Ji
Quantity wise discount sir.
Unit wise discount. Unit wise discount.
बिल्कुल सही, Per unit wise discount. जैसे कई इंडस्ट्रीज में ऐसे भी चलता है, लोग कहते हैं कि हमारे यहाँ से एजमिन कैप का अगर एक यूनिट सेल हो तो इस पे तीन रुपए का डिस्काउंट जाना चाहिए, परसेंटेज में नहीं। अगर एजमिन कैप का हमारे से एक पत्ता किसी को सेल हो रहा है तो उस पर तीन रुपए का डिस्काउंट जाना चाहिए। तो दो पत्ता सेल होगा छह रुपए, तीन पत्ता सेल होगा नौ रुपए। तो इसको बोलते हैं देखिए पर यूनिट वाइज डिस्काउंट। अब सेव कर लिया, तो ये तो मैंने आइटम में सेट किया। अब देखिए अगर मैं अपने यहाँ से किसी भी कस्टमर को एजमिन कैप सेल करूंगा तो मैंने आठ क्वांटिटी सेल की तो चौबीस रुपए डिस्काउंट यहां नीचे दिखाएगा, चौबीस रुपए डिस्काउंट चला गया। दस क्वांटिटी सेल करूंगा, या मैनुअली भी आप चेंज कर सकते हो, ये देखो तीस रुपए डिस्काउंट। तो ये तो आइटम वाइज हो गया, ठीक, ये पर्टिकुलर आइटम वाइज हो गया। अब आप कहते हो मुझे पार्टी वाइज चाहिए, अब यही चीज हम पार्टी में भी सेट कर सकते हैं। देखिए हमने कहा विनय जी को कि विनय जी आप मेरी शॉप से कोई भी सामान खरीदेंगे, ध्यान सुनिएगा मेरी बात, हमने विनय जी को बोला कि आप मेरी शॉप से कोई भी सामान परचेज करेंगे तो हम आपको कोई भी सामान की अगर आप एक यूनिट खरीदते हो तो हम आपको दो रुपए का डिस्काउंट देंगे, परसेंटेज में नहीं अमाउंट में। हमने विनय जी को बोल दिया कि विनय जी हमारे यहाँ दो हजार आइटम हैं, दो हजार आइटम में से कोई भी आइटम अगर आप हमारे से खरीदोगे और अगर उसकी एक क्वांटिटी खरीदोगे तो दो रुपए का डिस्काउंट जाएगा। कहें ठीक है। अब देखो अगर आइटम में भी वॉल्यूम डिस्काउंट सेट है तो आइटम वाला काम नहीं करेगा, ये वाला काम करेगा। सेव किया, अब देखिए एंटर, ये देखो दो रुपए जा रहा है। मान लो पांच यूनिट बेची, कोई भी आइटम बेचो, चाहे आइटम, अब देखो एजमिन कैप में आइटम में कितना था, तीन, आइटम वाला नहीं पिक किया, मतलब कहने वाला वही चीज आइटम में भी सेट है और वही चीज पार्टी में भी सेट है, तो आइटम वाला काम नहीं करेगा, पार्टी वाला काम करेगा। पॉइंट क्लियर है? फिर से देख लीजिए। अब कोई भी आइटम बेचिए, जैसे हमने देखिए यहाँ पे एक और आइटम ले लिया, मान लीजिए आइटम एसडी, आइटम एसडी में कोई वॉल्यूम डिस्काउंट नहीं है, ठीक। ये देखिए दस, एक मिनट में फिर से बिल बना देता हूं। एजमिन कैप मान लीजिए, पहले पहले एजमिन कैप सबका ही दिखा देता हूं। देखो दस पीस दो रुपए का डिस्काउंट, नीचे दिखाता है वॉल्यूम डिस्काउंट। कैंडी पांच पीस, सब पे दो रुपए का वॉल्यूम डिस्काउंट जाएगा। आइटम एम के दस पीस, ये देखो सब पे, ये देखो टोटल कितनी आपने तीन स्टॉक बेचे हैं इनको, टोटल क्वांटिटी कितनी बेची है पच्चीस, पर क्वांटिटी पे कितना सेट था दो रुपए। तो ये देखिए यहाँ पे इसको हटा, इस एक मिनट कंफ्यूजन हो रहा होगा, ये हटा दे डिस्काउंट तब समझ में आएगा आपको अच्छी तरह। ये देखिए पचास रुपए डिस्काउंट चला। समझ में आया नहीं आया ये बताइए, पॉइंट क्लियर है? तो मेन लॉजिक क्या है कि अगर वही चीज आप पार्टी में भी सेट कर रहे हो और वही चीज आप आइटम में भी सेट कर रहे हो तो पार्टी वाला काम नहीं करेगा, सॉरी आइटम वाला काम नहीं करेगा, पार्टी वाला काम करेगा। अगला फ्री स्कीम। देखिए स्कीम मैं एक दूसरे तरीके से बताऊंगा। अमित जी जो अभी बैच वाला क्वेश्चन पूछ रहे थे ना, ये बैच में डिस्काउंट या बैच में रेट या बैच में स्कीम, बट अभी यहाँ कंसेप्ट आया है तो हम सीख लेते हैं। हमने मिस्टर विनय को बोला कि मिस्टर विनय हमारे यहाँ से आप कोई भी माल परचेज करोगे तो अगर उसकी 25 क्वांटिटी खरीदते हो या 20 क्वांटिटी खरीदते हो तो हम एक फ्री देंगे। यानी सिंपल सभी आइटम पे बोल दिया कि आप मेरे यहाँ से कोई भी सामान खरीदोगे और अगर उसकी 20 क्वांटिटी खरीदोगे तो एक फ्री मिलेगा। अब चाहे आइटम में स्कीम हो या ना हो, चाहे इससे देखो यहाँ पे हमने दिखा दिया 10 पे एक, समझना, हमने कहा आइटम एमके का हमारे यहाँ से किसी भी कस्टमर को बिल बने और कस्टमर अगर 10 क्वांटिटी खरीदता है तो एक फ्री जाना चाहिए, राइट। हमने ले लिया आइटम वाई एल, हमने कहा आइटम वाई एल हमारे यहाँ से कोई भी कस्टमर 50 पीस खरीदे तो एक फ्री जाना चाहिए, ठीक। लेकिन हमने अब वो तो जब वो आइटम सेल होगा तब करेगा। हमने विनय को बोला कि आप मेरे यहाँ से कोई भी सामान खरीदिए 20 पे एक फ्री है, चाहे आइटम पे स्कीम हो चाहे ना हो। अब देखिए, अब हम बिल बना रहे हैं तो हमने यहाँ एजमिन कैप लिया, एजमिन नहीं, इस पे आइटम एम के लिया, ये देखिए कितना है 10 पे एक। अब बेचें, मान लीजिए हम इसकी 10 क्वांटिटी सेल कर रहे हैं, फिर स्कीम नहीं गया। क्यों नहीं गया? क्यों नहीं गया? क्योंकि पार्टी वाइज स्कीम चलेगी। देखिए अब यही आइटम अगर मैं बी, यानी इनको 20 पे ही एक आइटम वाली स्कीम नहीं काम करेगी। ऐसा नहीं है जो 10 पे एक है वो 10 पे एक जाएगी, जो 20 पे इनको दी वो भी जाएगी। अब देखो यहाँ पे कोई भी सामान बेचो, आइटम एमके के 20 पीस बेचो, एक फ्री गया, चाहे आइटम में स्कीम लगा हो या ना लगा हो। देखो ये देखो कोई नहीं है, ब्लैंक, 20 पीस, कोई भी आइटम की 20 पीस बेचो तो एक फ्री चला जाएगा। चैट बॉक्स में लिखा था क्लियर है नहीं क्लियर है इतना ये वाला पॉइंट। आगे बढ़े, यहां तक क्लियर हुआ? तो ये स्कीम लेकिन अभी हम नहीं ज्यादा डिस्कस करेंगे क्योंकि स्कीम के रिगार्डिंग बहुत सारे क्वेश्चंस हैं जो हम लोग आगे डिस्कस करेंगे। स्कीम एक मेजर पार्ट है जो हम लोग आगे डिस्कस करेंगे, उसको अभी हम लोग पूरा डिटेल में डिस्कस नहीं कर रहे हैं क्योंकि स्कीम क्या होती है, हमेशा बैच वाइज चलती है, ठीक है, या एमआरपी वाइज चलती है, ठीक, कभी भी आइटम वाइज या पार्टी वाइज स्कीम नहीं होती है। कुछ पार्टियों के लिए आप भले ही सेट कर दो, लेकिन हर वहां ये डिस्ट्रीब्यूटरशिप में होता है कि हमने बोल दिया कि जैसे मान लिया अमित जी बड़े डिस्ट्रीब्यूटर है तो हमने कह दिया अमित जी अगर कोई भी आइटम का अगर 200 बॉक्स खरीदोगे तब 10 बॉक्स फ्री देंगे आपके लिए केवल, बाकी के लिए नहीं, तो वहां आप यूज कर सकते हैं। तो आज हम इतना ही रखते हैं क्योंकि उसके नीचे का कल हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो आज इतना हम लोग एंड कर रहे हैं यहाँ तक, फ्री स्कीम तक मैंने पढ़ा दिया, मैंने बोला था ये 2-3 दिन चलेगा, तो मंडे को ये एक बार हल्का सा रिवीजन क्विक जैसा पुराना करते हैं, फिर ये जो new expiry in bill allow not allow का क्या मतलब है, न्यू लॉन्च आइटम का क्या मतलब है, इनवॉइस फॉर्मेट का क्या मतलब है, एक्सपोर्ट बिल फॉर्मेट का क्या मतलब है, इन पॉइंट्स को हम लोग नेक्स्ट सेशन मंडे को डिस्कस करेंगे। आ, आज एक नए ज्वाइन हुए हैं शायद, भगवान सर अनम्यूट कर लीजिएगा।
भगवान सर अपने माइक को अनम्यूट कर लीजिए।
जी सर।
कुछ सम, मतलब देखिए सर थोड़ा सा आप आ, समझ में आया थोड़ा बहुत टॉपिक
जी जी समझ में आया।
सर? आप बस ये है कि देखिए थोड़ा ये मिड आप चाहें तो किसी से भी फीडबैक ले सकते हैं, ठीक है ना, ये सब फार्मा के ही हैं मोस्टली लोग इसमें, ठीक है ना।
जी जी।
और ये है कि हम आपको सिखा देंगे हर चीज, इसकी हम गारंटी लेते हैं, ठीक है सर।
जी।
ये हम गारंटी लेके बोलते हैं कि आपको एक एक सॉफ्टवेयर में एक एक चीज सिखाएंगे। और सागर जी आप भी शायद पहली बार ज्वाइन हुए हैं क्या आप? सागर सर
जी जी जी।
आज भी आपको मेरी मीटिंग आईडी किसने दी थी सर?
आ, शायद कंपनी।
जसमीत।
हाँ हाँ, राइट राइट।
ठीक, आपका बिजनेस क्या है सर?
एफएमसीजी में हूँ, डिस्ट्रीब्यूटर।
कोई बात नहीं।
हम्म।
एफएमसीजी फार्मा में एक ही फर्क होता है, मैं आपको फिर क्लियर कर दूं। एफएमसीजी में mainly batch wise identification number चलता है, फार्मा में आपका बैच वाइज चलता है, उसके अलावा कोई कंसेप्ट है। यही चीज आप हर जगह यूज करोगे। हाँ, होलसेल रिटेल के कंसेप्ट अलग अलग होते हैं उन, लेकिन हम आपको पूरा कॉम्बो सिखाते हैं ताकि भविष्य में अगर कभी कोई जरूरत पड़ी तो सॉफ्टवेयर में पता तो है इस फीचर का क्या यूज होता है। तो आज हम इतना ही रखते हैं। गुड नाइट एवरीवन, मंडे को मिलते हैं। और थोड़ा सा ना जल्दी ज्वाइन हुआ करिए आप लोग, ठीक है ना। बाकी मैं देखिए आज पता है भगवती जी और भट्ट इंटरप्राइजेज आज सात पचपन पे ही ज्वाइन हो गए थे, तो कोशिश ये करा करिए कि सात पचपन पे मैं मीटिंग ऑन कर देता हूं अपनी, मैं खुद सात पचपन पे जूम ऑन करके बैठ जाता हूँ, सात पचपन सात छप्पन पे, तो आप लोग भी ज्वाइन करिए ताकि आठ पांच पे हमारी क्लास स्टार्ट हो जाए, ठीक है। तो थैंक यू वेरी मच, मैं मीटिंग एंड कर रहा हूँ, हम लोग मंडे को मिलते हैं, ठीक है।
Thank you.
Okay, good night everyone.
Good night.